Hello everyone, welcome to my YouTube channel Associate Learning तो मैं आपसे एक information share करना चाहती हूँ जैसा कि मैंने थोड़ दिर पहले आपको बताया है कि जो हमारे exam है वो 29 मही 2024 को आयोजित किया जाएगा मगर यह जो exam है यह सिर्फ और सिर्फ जो university campus के students हैं उनके लिए हैं जो भी other college के बच्चे या फिर जिसमें वो other colleges में जो admission लेना चाहते हैं यह उनके लिए नहीं है यह सिर्फ university campus में जो लोग अपना admission लेना चाहते हैं उनके लिए परिक्षा होगी 29 मही 2024 को इसके बाद जो भी notification आएगा हम आपको inform करेंगे जब भी आपका paper होगा तब हम आपको inform कर देंगे तो अभी के लिए आपको सिर्फ इतना जाना है कि जो परिक्षा हो रही है यह सिर्फ university campus के लिए है तो जो लोग और दूसरे affiliated college के लिए भरना चाहते हैं या paper देना चाहते हैं या फिर जिनोंने अपना जो form है वो दूसरे colleges के लिए भरा है वो परिशान ना हो और अपनी तयारी को बहतर बनाते रहें ठीक है मगर जिसने भी campus के लिए form फिल किया है वो लोग तयार हो जाए अपनी तयारी को बिल्कुल अच्छा कर ले क्योंकि उनका जो exam है वो 29 मई 2024 को आयोजित किया जा रहा है और उसकी timing जो है वो 10 वज़े से लेकर के 11 वज़े तक है और इसके बाद आपका एक interview होगा जो की 11.30 वज़े से शुरू होगा और जो भी जानकारी है वो मैंने इससे पिछली वारी जो वीडियो है उसमें सभी आपको detail में पूरा समझा दिया है अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी है तो पहले जाकर के उसको देख लीजे जो university campus में 55 seat हैं उनके लिए ये exam हो रहा है मुझे आपको यह information देनी थी क्योंकि बहुत लोगों का comment आ रहा है कि मैम ये सिर्फ university के लिए है ये सभी colleges के लिए है तो मैं आपको clear कर रही हूँ कि ये सिर्फ और सिर्फ जो student campus में admission लेना चाहते हैं उनके लिए है I hope आपको clear हो गया होगा अगर आपको clear हो गया है information अच्छी लगी है तो वीडियो को like करें, share करें, subscribe करें मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए stay connected, thank you